नमस्कार दोस्तों आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवस्टी हमिर्पुन ने जो है वो यहां पे आपने बेरियस यूजी और पीजी कोर्सिस के लिए जो है वो ओनल के लिए नोटिफिकेशन जो वो आउट हुआ है तो आप यहां पर देख सकते हो नोटिफिकेशन में अड़मिशन नोटिश टॉन्टी टॉन्टी ट्री एंड एलीजिबिल्टी क्राइटेरियो वी टेक एमसी फिजिक्स एमसी एंवार्मेंटल साइंस एम टैक एम बीए ए सब्सक्राइब करते हो तो आपके सामने जो है यहां पर देख सकते हो कि जो एच्पी टैक्निकल यूनिवस्टी है उन्होंने यहां पर में एमसी फिजिक्स, एमसी एंवार्मेंटल साइंस आपका साथ में बीटेक के लिए फर स्ट पे इसके लिए नोटिविकेशन निकाला लाओ साथ में आपका एमबीए के लिए M.C.A., M.T.A.C., उसे के साथ आपका Bachelor in Hotel Management and Catering Technology, आपका साथ में B.S.C. in Hotel Management, B.B.A., B.C.A. और PG Diploma योगा, तो इन सभी कोर्सिस के लिए यहाँ पे Technical University ने जो है वो Admissions Come, Counseling, Notice 2022-23 जो है वो Release कर रहा है, तो यहाँ पे अगर हम लोग M.C. Physics, M.C. Environmental Science और V.T.E.C. लेटर एंटरी साइकलियर की बात करें, तो इसमें जो Admissions का Criteria रहेगा, वो यहाँ पे Qualifying Examination रहेंगे, इट मीन्स Qualifying Examination यहाँ पे जो आपके Graduation में Marks हैं, उसके Base पे आपको बात कर लें, तो आपको यहाँ पे जो Admissions का Criteria रहेगा, वो एक तो आपके जो Graduation में, B.T.E.C. में, जो Marks थे, उसके Base पे यहाँ पे आपको Admissions मिलेगी, साथ में, अगर हम लोग यहाँ पे MBA की बात कर लें, तो MBA में जो Admissions का Criteria रहेगा, तो आपने यहाँ तो CAT का exam दिया हो, या तो आपने management aptitude test का exam दिया हो, या C-Mate का exam दिया हो, इसे के साथ आपने HP, CET है, उसके यहाँ पे Marks लगेंगे, और आपकी bachelor degree के Marks लगेंगे, तो इस पेस पे आपका यहाँ पे जो है वो Admissions होगी, अगर आपने यहाँ पे HPU MAT भी दिया है, तो भी उसके Base पे आपको आपका Technical University जो हमिरपूर है वो ही यहाँ पे conduct करेगी, तो इसके Base पे आपकी Qualifying Marks बनेगी और साथ में आपकी graduation degree के Marks यहाँ पे count होंगे, अगर MSC Physics की बात करें तो यहाँ पे कोई भी entrance test नहीं होगा, MSC Physics में आपकी जो भी है, आपकी graduation में जितने भी Marks थे, उसके Base पे यहा जितने भी graduation में Marks थे, उसके Base पे यहाँ पे percentage बनेगी, इसे के साथ PG Diplomant Yoga की बात करें तो इसमें भी सेम जो भी आपके graduation में Marks थे, उसके Base पे यहाँ पे admission मिलेगी, BSC अगर हम लोग Hotel Management की बात करें तो यहाँ पे आपकी Plus 2 के Marks के Base पे admission मिलेगी, जो आपका Bachelor in Hotel Management है, उसम में भी आपको Plus 2 के Marks पे admission मिलेगी, BSC और BBA में भी आपको यहाँ पे Plus 2 के Marks के Base पे जो है वो admission मिलेगी, इसे के साथ अगर हम लोग यह देखें कि कब आपका कैसे कैसे exam यहाँ पे form फिल कर सकते हो, तो MSC Physics और MSC Environmental Science के लिए जो starting date अब पिछले कर से start होगी है, यानि कि 21 अ कल ओपन होगा, यानि कि 23 अगस्ते लेकर 28 अगस्त तक जो है वो apply कर सकते हो, तो MBA के लिए अभी open नहीं हुआ, पोटल यह कल ओपन हो जाएगा, इसे के साथ MCE के लिए भी कली open होगा, MTAC के लिए भी कल, आपका Bachelor in Hotel Management के लिए भी कल, BSC Hotel Management के लिए भी तेज को ही open होगा, साथ में आपका VTAC के लिए यहाँ पे पोटल पिछले कल, यानि 21 अगस्त को open हो चुका है, तो फिर से आपका जो MSC के लिए डमिस रहेगी, वो qualifying marks रहेंगे, आपके जो graduation में है, उसके base पे आपको admission मिलेगी, merit base पे MBA के लिए यहाँ पे या तो HPCET exam होगा, या तो आपने CAT क exam दिया, तो इसमें exemption है, इसे के साथ आपका मैट के marks भी यहाँ पे जुडेंगे, MCA के लिए यहाँ पे HPCET exam जो है, उसके base पे और आपके graduation के base पे merit बनेगी, MTAG के लिए आपका get के score पे आपको admission मिलेगी, और जो आपका VHM है, और इसे के साथ BSC hotel management है, BBA, BCA, PG, डिपलोम होगी, वो यहाँ पे plus two के marks पे होगी, और MSC के लिए आपकी जो counseling होगी, वो VTEC, sorry, आपके graduation में marks है, BSC में उसके base पे जो होगी, अब यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं कि क्या से जो है आप इस in examination form को fill कर सकते हो, इसका procedure क्या रहेगा, तो चलिए दोस्तों करते हैं उसके बारे में बात, next अगर हम लोग बात करें कि कहां से जो है वो आप यहाँ पे in courses के लिए online apply कर सकते हो, तो आप यहाँ पे जो है नीचे आपने scroll down करना है website को open करके, तो आपने यहाँ पे admission, यहाँ पे आपको notice board पे दिख रहा होगा, admission come counseling form for various courses session 2022-23, तो admission come counseling form बाले option पे आप आप यहाँ से click कर देना, जैसे भी आप यहाँ पे click करते हो, तो आपके पास से कैसा interface यहाँ पे open हो हो, जाएगा, तो अगर आपको चाहते हो कि आपको यह interface proper तरीके से दिखे, तो आपको यहाँ पे side में three dots दिख रहे होंगे, आपने इस पे click करना है, और यहाँ पे नीच इस station बाले option पे click कर देना है, इस station बाले option पे click करने के बाद आपके पास एक ऐसा interface जो हो open हो जाएगा, तो फर्स्ट पर आपका user name तो यहाँ पे अपने name के coding कोई भी user name जो हो set कर लेना है, जैसे आप यहाँ पे अपने कोई भी user name जो हो set कर सकते हो, उसके next आप लोगों यह आपना एक पासवर्ड जो है वो फिल कर लेना है अपना यूजर नीम सेट करने के बाद नेक्स्ट आपने अपने पासवर्ड फिल कर लेना है आपने कोई भी अपने कोडिक पासवर्ड सेट कर सकते हो और नेक्स्ट आपने कनफर्म पासवर्ड में भी सेम वही पासवर्ड य आपना mobile number पे्शिश्टर बाले option पे अपनी घायब यहाँ पर दी होई यहальные तो आपपके स्क्रीन की इच towel ले सकते हो या आप यहाँ पर प्रिंट ले सकते हो चाहित newspapers ये आपको साइड में Lonin की दिख रहा होगा Baş तो अगर यही पेज रहता है आपने अपना ID पासवर्ड या तो नोट कर लेना है तो स्क्रीन सोट ले लेना है उसके नेक्स्ट आप अपने कंटीनु पर क्लिक कर देना अगर रिफ्रेस हो जाता है तो आपने यहां पर साइड में लोगिन दिखर होगा तो आप जो अपने य कर लेना है अब नाक्स आपने यू जने मम पासवर्ड source हों आपने यहां परrän लोगिन पर ऑप्षोन पर क्लिक कर देना है जैसे क्लिक करते यह आपके पास यहां पर ऑप्षों में क्योंकूंसे तो आसे जाएंगे द हैं एमसी फिजिक्स और अन्वार्मेंटल साइंस एमसी और बीटे के लिए यहां पर फोम आ गए हैं और बाके गोर्सस के लिए फोम कल यानि 23 अगस्त को जो हो आएंगे तो जैसे स्पोज आप यहां पर आपने फिजिक्स के लिए प्लाइ कर देंगे तो आपके जितनी फोम सेम अजीटिज यहां पर भरे जाएंगी तो सबसे फ़ीड़ यहां पें कोट्ता तो आप लोगों यहां पर स्लेक्ट कर लेंना कि आप एच्पी कोट्ता के लिए अप्लाई कर दो अगर आप इमाचल के बाहर के student है तो आप यहां पर अपना अपिल कर लेना इसके डेट फिल कर लेना अगर आपका correspondence address और permanent address same है तो आपने यहां पे इस option वाले click in permanent address वाले same as communication address वाले option पे जोब क्लिक कर देना अगर अलग लग है तो आप यहां पे different different अपने address जो फिल कर सकते हो इसके next जो है आप लोगने यहां पे बैदरीज पर अपने इस करते हुए यहां यहां पर भार के रहने इसके बाद आपने ऐस पोड़ता है तो आप यहां कर प्रूν जो कर लेने तो आपने यहां घुळ कर दिना है इसके बास पर आपने हैं यहां पर फिश्ड कर आपके कर लो अगर आपका अपने दिग्री जो भी है स्लेक्ट कर लिनी है उसके next आपने अपने यहां पे जो भी other diploma कुछ करा वो select कर लेना नहीं तो आप यहां पे select कर लोगे उसके बाद अपने उनिवस्टी कर लेनी पर obtain marks कितने थे आपने के next आपने total marks किते हमें प्रसेंटे जो भी है वो अपने ये सारी detail फिल कर लेनी है और अपने save बाले option पर क्लिक कर देना है तो यह से आप अपने education qualification जो है आड कर सकते हो आपने अपने signature आपलोड कर लेनी है जैसे आप करते हो यहाँ पे प्रिंटर प्रिव्यू का option आयगा उसे प्रिव्यू प्रिवियू पे आपने लोगों कर लेनी है तो ऐसे इस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पर अपना online form फिल कर सकते हो फिर भी आप लोगों को यहाँ प दोस्तो यह थी मारी आज की वीडियो अगर आप लोगों की वीडियो ने प्रमेटिव लगई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तहसे अपडेट की मारे साथ बनने रहीं धन्याबाद